हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की वीडियो सभी NDA एस्पिरेंस के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि NDA में टोटल कितने एक्जाम होते हैं और महाँ पर टोटल आपसे कितने कोशन पूछे जाते हैं इसके साथ ही उन कोशन्स को करने के लिए आपको टोटल कितना टाइम दिया जाता है तो ये तीन कोशन्स आज आज आपको इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ इन तीन कोशन्स के डाउट आज इस वीडियो में आपके किलियर हो जाएंगे क्योंकि ये questions जो है candidates जादा तर candidates हम से comment box में पूछते हैं तो हमने सोचा इसके उपर अलग से ही वीडियो क्यों ना बना ली जाए तो आज किस वीडियो में हम ये तीन questions को आपको समझाने वाले हैं step by step आज यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि NDA के exam में आपका किस तरीके से क्या होता है total कितने questions आपर आते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा NDA में total कितने exam होते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ दोस्तों NDA में total 2 exam होते हैं लेकिन ये दोनों एक्जाम जो हैं, एक ही दिन करवा लिए जाते हैं, पहले आपका math का एक्जाम होता है, दूसरा आपका get का एक्जाम होता है, get के एक्जाम में जो है आपकी English और G के इस तरीके के current affair के question आते हैं, और math में आपका totally math आता है, तो ये तो आपको पता ही होगा, तो अब मैं आपको बता दूँ कि पहले आपका math का एक्जाम होगा, तो math के एक्जाम में total कितने question आएंगे, तो दोस्तों, NDA में math के total 120 questions आपके आते हैं, 120 questions को करने के लिए जो आपको time दिया जाता है, वो दिया जाता है धाई गंटे, तो धाई गंटे का time आपको मिलता है, 120 questions को करने के लिए, बात करें get की, तो get में आपके total 150 questions आएंगे, 1500 questions आपसे पूछे जाएंगे, और उन questions को क करने के लिए आपको जो time मिलेगा, वो धाई गंटे का time दिया जाएगा, तो इस तरीके से math और get, दो exam आपके होते हैं, एगी दिन होते हैं, math के 120 questions आएंगे, धाई गंटे time आपको मिलेगा करने के लिए, दूसरा get, get में आपके English, GK, current affair के question आते हैं, ये आपके total 150 questions आते है और इनको करने के लिए भी आपको धाई गंटे का time दिया जाता है, तो इस तरीके से NDA में total 2 exam होते हैं, ये चीज़ आपको पता चल गई, तो दोस्तों उमीद करता हूँ, ये तीनो doubt आपके इस 3 मिनट की वीडियो में killer हो गए होंगे, तो दोस्तों ऐसे ही knowledgeable videos को देखने के लिए NDA के doubts की videos देखने के लिए आप हमारे channel को subscribe कर लेना, और अगर कोई आपका सवाल या doubt है, तो आप में comment में पूछ सकते हैं, हम उसके ओपर भी अलग से वीडियो बना देंगे, या आपको reply देंगे, तो दोस्तों इस वीडियो में केवल इतना ही, फिर मिलेंगे एक न